तो अगर आप लोग फीस ज़्यादा होने की वजह से किसी भी कॉलेज में एडमिशन नहीं ले पा रहे हो तो Vidya Siri college of pharmacy आपके सपनों को साकार करने अब आ गया है। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, बहुत कम प्राइस में आप अपने फार्मेसी के करियर की स्टार्टिंग कर सकते हो Vidya Siri college of pharmacy से। इस वीडियो में हम डिटेल में बात करने वाले हैं क्या Admission Process रहता है, कैसे आप लोग यहाँ पर एडमिशन ले सकते हो, क्या क्या फैसिलिटीज है इस कॉलेज के अंदर, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसकी फ़ीस कितनी है। बहुत कम और मिनिमम चार्ज में आप लोग यहाँ पर एडमिशन ले पाओगे और वो बेस्ट फैसिलिटी, बेस्ट अप्रूवल सभी कुछ आपको मिलेगी इस कॉलेज के अंदर। तो चलिए स्टूडेंट वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। सबसे पहले हम समझते हैं कॉलेज कहाँ पर है, इसका इस्टेब्लिशमेंट कब हुआ और इसका एम क्या है। तो स्टूडेंट जो कॉलेज है ना वो पड़ता है Bengaluru में, Bengaluru Karnataka में। इसका जो इस्टेब्लिशमेंट हुआ वो हुआ 2018 यानी कि 2018 में। और इस कॉलेज का जो एम है वो है provide high quality education. Okay student, तो आप लोग यहाँ पर अपने करियर की स्टार्टिंग एक हाई क्वालिटी एजुकेशन से कर सकते हो जो कि बहुत ही अच्छा है। अब देखो, अगर आप लोग किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेते हो ना तो सबसे ज़्यादा जो डाउट होता है वो ये होता है कि अफिलिएशन कहाँ कहाँ से है। तो जी हाँ, अफिलिएशन की अगर हम बात करें तो फार्मेसी काउंसिल ऑफ India यानी कि पीसीआई न्यू दिल्ली से इसका अफिलिएशन है। साथ ही साथ Rajiv Gandhi institute of health sciences, देखिए एक गवर्निंग बॉडी है Rajiv Gandhi institute of health sciences, वहाँ से भी इनका जो है अफिलिएशन है। और board of examination authority Karnataka, okay, जो बोर्ड है Karnataka बोर्ड, वहाँ से भी इनका जो है अफिलिएशन और अप्रूवल इस कॉलेज को मिला हुआ है। तो आप लोग यहाँ पर जो है एडमिशन जब लेते हो तो एक सिक्योरिटी मिल जाती है कि हाँ ये कॉलेज अप्रूवल है विद मिनिमम फीस। ठीक है स्टूडेंट, चलो ये तो हो गया अफिलिएशन की बात। अब हम बात करते हैं कुछ एडिशनल फीचर के बारे में जो कि कॉलेज में आपको मिलती है, जो कि होना ही चाहिए हर एक कॉलेज में। सबसे पहली चीज़, अगर आप एक फार्मेसी के स्टूडेंट हो और किसी भी कॉलेज में एडमिशन ले रहे हो ना, तो वेल इक्विप्ड लैब फैसिलिटी होनी चाहिए, यानी कि जो लैब हो वे वेल फैसिलिटी हो, वेल इक्विप्ड हो, जिससे कि आप लोग जो है अपने प्रॉपर तरीके से अपने प्रैक्टिकल को कर पाओ, वो यहाँ पर आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगी। साथ ही साथ जितने भी स्टूडेंट होते हैं जो लाइक अदर अदर स्टेट के होते हैं, उनके लिए यहाँ पर हॉस्टल फैसिलिटी भी अवेलेबल है। तो आप लोग यहाँ पर हॉस्टल भी ले सकते हो विद मिनिमम प्राइस। ओके, अब देखो यहाँ पर जो है आपको सबसे अच्छी चीज़ मिलती है वो ये मिलती है कि हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट असिस्टेंट मिलता है। तो अगर आप लोग कॉलेज पास आउट होते हो तो आपको जो है कॉलेज के द्वारा हंड्रेड परसेंट जो है प्लेसमेंट असिस्टेंट भी प्रोवाइड किया जाता है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है एक फार्मेसी ग्रेजुएट या तो डिप्लोमा इन फार्मेसी होल्डर्स के लिए, जो कि एक फ्रेशर जो है निकलते हैं कॉलेज से। साथ ही साथ जो सबसे अच्छी चीज़ है वो ये है कि ऑनलाइन Admission Process है इनका, तो आप लोग घर बैठे एडमिशन ले सकते हो। और स्टूडेंट मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूँ ना, अब देखो अगस्त जो है ख़त्म होने वाले हैं, ऑलमोस्ट हर जगह एडमिशन क्लोज होने वाले हैं। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि जितनी जल्दी से जल्दी हो सके आप लोग एडमिशन लो यहाँ पर कॉलेज में आकर के। यहाँ पर आपको जो है हेल्पलाइन नंबर भी दिख रहा होगा। अच्छा, और कुछ चीज़ें हम समझते हैं इस वीडियो में।
स्किल बेस्ड प्रैक्टिकल ट्रेनिंग होती है। जो इनकी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग होती है ना, वो केवल थ्योरेटिकल नहीं होती है, स्किल बेस्ड होती है, जिससे कि बच्चों के अंदर एक स्किल इम्प्रूव हो पाए। अब हम कॉलेज के कुछ एक ग्लिम्स को देखते हैं ज़रा। मैं आपको कॉलेज के बारे में कुछ चीज़ें इंट्रोड्यूस कर दूँ। ये जो आप लोग देख पा रहे हो ना डिस्प्ले पर, वो है कॉलेज की बिल्डिंग, यानी कि ये जो कॉलेज है आपका कुछ इस तरीके से इसका कैंपस है। और ये कैंपस जो है पूरा थोड़ा दूर से लिया गया है, तो काफ़ी अच्छा कैंपस है। चारों तरफ ग्रीनरी भी है यहाँ पर, तो आप लोग एडमिशन जो है ले सकते हो। साथ ही साथ ये इनका स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स है, यानी कि यहाँ पर ना स्पोर्ट्स के लिए अलग से कॉम्प्लेक्स बनाया गया है। ठीक है स्टूडेंट, अब हम कॉलेज के इंटीरियर को देखते हैं। ये देखो आप लोग इंटीरियर देख पा रहे हो, कितना अच्छा और प्यारा इंटीरियर है इस कॉलेज का। देखो ये रिसेप्शन एरिया है, आप लोग जब भी एडमिशन लेने जाओगे ना तो आप लोग इसी एरिया में जाओगे। ओके, ये देखो ऊपर से इमेज लिया गया है, एक तरीके से बैठने के लिए है ये सारा का सारा जो फैसिलिटी मिलती है आपको Vidya Siri college of pharmacy के अंदर मिलती है। ये स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स है जो मैंने अभी आपको बताया, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ भी होती है इस कॉलेज के अंदर, तो आपको हर एक एक्टिविटीज़ देखने को मिलेगी इस कॉलेज में। साथ ही साथ ये लैब्स हैं इनके, लैब और भी फोटो जो मैं आपको शो करूँगा वीडियो में। ये लैब्स हो गई। और ये Vidya Siri college of pharmacy का बाहर का सीन है, जहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स हैं जो कि उन्होंने फ़ोटो ले रखा है। ओके, अच्छा ये देखो उनका रिसेप्शन पॉइंट है, जहाँ पर देखो कुछ स्टूडेंट गए हुए हैं एडमिशन के लिए, तो वो उनका रिसेप्शन एरिया है, जो है देखो Vidya Siri college of pharmacy show हो रहा है। और कुछ स्टूडेंट के इमेजेस हैं वहाँ के ही, ये वहीं के इमेजेस हैं। और ये ड्रेसेस देख लो आप लोग, ड्रेसेस एंड ये बैचेस भी वहीं के हैं। ओके, स्पोर्ट जो होता है ना, स्पोर्ट फैसिलिटी भी और इनकी स्पोर्ट एकेडमी खुद की है। ओके, इनके अलग से कोच भी हैं, स्पोर्ट एकेडमी भी है। तो आप लोग यहाँ पर एक अच्छे करियर की स्टार्टिंग करोगे जब आप लोग इस एडमिशन लोगे। आपके पढ़ाई के साथ साथ आपकी फिजिकल एक्टिविटीज़ कितनी मैंडेटरी होती है वो तो आपको पता ही है, तो वो चीज़ आपको यहाँ पर मिलेगी। ठीक है स्टूडेंट, ये कुछ फ़ोटोज़ है जो आपको मैं शो कर रहा हूँ, ये स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स का ही फ़ोटोज़ है, आप लोग इसको देखिए। ओके, चलो I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। साथ ही साथ देखो ये योगा रूम है उनका, तो कुछ कुछ एक्टिविटीज़ होती रहती हैं जो कि इनका है। और कुछ कल्चरल प्रोग्राम भी होते हैं, देखो प्रॉपर ड्रेसेज में इनके कल्चरल प्रोग्राम होते हैं। साथ ही साथ कभी-कभी कैंप लगता है तो स्टूडेंट आकर के या तो कहीं ना कहीं जा बाहर जाना हो कैंप की वजह से, तो वो ये फ़ोटोज़ हैं। ओके, ठीक है, आप लोग एक बार देख लीजिए सारे के सारे फ़ोटोज़। ये उनकी लैब है जहाँ पर practical skill based practical training होती है, प्रॉपर वाइट कोट के साथ। जब आप लोग जाते हो लैब में एंटर करते हो तो प्रॉपर वाइट कोट जो है मैंडेटरी होता है, तो वो उनकी फैसिलिटी है सारी की सारी। ओके, और chief guest white coat ceremony भी है जिसमें इन्होंने अलग-अलग जो गेस्ट होते हैं उनको इनवाइट करते हैं। ओके, तो आपने जितनी भी ये फ़ोटोज़ देखी ना, वो सारे के सारे जो फ़ोटोज़ हैं वो हैं Vidya Siri college of pharmacy. तो स्टूडेंट मैंने आपको कॉलेज के बारे में बता दिया, साथ ही साथ अफिलिएशन के बारे में बता दिया है, जो कि बहुत अच्छे जगह से अफिलिएशन है इनका। सबसे इंपॉर्टेंट होता है फार्मेसी काउंसिल ऑफ India, वहाँ से भी इनका अफिलिएशन है। उसके बाद से मैंने फीचर के बारे में बता दिया आपको कॉलेज में क्या क्या चीज़ें मिलती हैं। और देखो फीस स्ट्रक्चर के बारे में अब हम बात करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन जो है वो है फीस स्ट्रक्चर, ठीक है। तो इनका फीस कितना लगता है इसको ज़रा समझो आप लोग। देखो जो इनकी डिप्लोमा इन फार्मेसी की फ़ीस है ना, वो है कितनी, फर्स्ट ईयर की जो फीस है वो है फिफ्टी थाउजेंड, यानी कि पचास हज़ार रुपये है फर्स्ट ईयर की फ़ीस। और सेकेंड ईयर की जो फीस है वो है तीस हज़ार रुपये, ठीक है। यानी कि टोटल जो है आपके अस्सी हज़ार रुपये में डिप्लोमा इन फार्मेसी कंप्लीट। आपने कहीं इतना देखा, इतना सस्ता डिप्लोमा इन फार्मेसी होते हुए, वो भी विद कैंपस, अच्छी प्लेसमेंट फैसिलिटी हो, प्रॉपर क्लासेज होती हो, डैम श्योर आप लोगों ने नहीं देखा होगा। गवर्नमेंट कॉलेज की भी फीस इतनी नहीं है, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा फीस स्ट्रक्चर है। डी फॉर्म करना है तो आप लोग ऑब्वियसली मैं आपको रिकमेंड करूंगा Vidya Siri college of pharmacy में आप लोग एडमिशन जरूर लेना। ओके, b pharmacy का अगर हम फीस की बात करें तो सिक्सटी थाउजेंड Per Year, कितना, साठ हज़ार रुपये Per Year. ओके, ये बहुत मिनिमम फीस है। देखो मैं जो है स्टूडेंट को देखता हूँ कि एक एक लाख रुपए दे करके जाते हैं कॉलेजेस में और वहाँ पर प्लेसमेंट भी नहीं होती है। लेकिन Vidya Siri college of pharmacy के सबसे पॉजिटिव बात यह है कि आप लोग अगर साठ हज़ार रुपये Per Year दे भी रहे हो ना, तो ऐसा नहीं कि प्लेसमेंट नहीं मिलेगा, आपको प्लेसमेंट असिस्टेंट मिलेगा हंड्रेड परसेंट। क्योंकि देखो कॉलेज जो है ये इंश्योर करते हैं कि बच्चा प्लेस जब होगा तभी वो दूसरे को रिकमेंड करेगा। तो आपको यहाँ पर प्लेसमेंट असिस्टेंट जो मिलता है हंड्रेड परसेंट, यानी कि जो फीस है बी फार्म की वो है साठ हज़ार रुपये Per Year. कितना, सिक्सटी के Per Year. ये Per Year है, पर सेमेस्टर नहीं है। तो आप लोग एक साल पढ़ाई करोगे तो साठ हज़ार रुपये लगेंगे, यानी कि दो लाख चालीस हज़ार में आपके diploma in pharma sorry B pharma आपका यहाँ पर हो जाएगा कंप्लीट, सिर्फ और सिर्फ कितने में, तो दो लाख चालीस हज़ार में। ओके, तो सबसे पहले हम बात करते हैं Admission Process क्या है इनका। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है स्टूडेंट, देखो एडमिशन जो है ट्वेल्थ आपके पास आउट होने चाहिए, मिनिमम जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपके ट्वेल्थ पास आउट होने चाहिए रिकॉग्नाइज बोर्ड से। और एडमिशन जो है ना इनका टोटली जो है मेरिट बेस पर है। क्या, टोटली मेरिट बेस पर एडमिशन है इनका। और ट्वेल्थ बोर्ड आपके पास आउट होने चाहिए, कोई बैक्स वगैरह होगी तो एडमिशन नहीं मिल पाएगा, आपके पास आउट होने चाहिए। मिनिमम जो होना चाहिए आपके फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद से देखो आपको एडमिशन कैसे लेना है। देखो जब से वीडियो चल रही होगी ना तब से आपको यहाँ पर एक कुछ नंबर शो हो रहे होंगे ऊपर और नीचे, और साथ ही साथ देखो यहाँ पर भी कॉल हेल्पलाइन के लिए आप लोग डायरेक्टली इनके नंबर पर कॉल कर सकते हो एडमिशन के लिए। नंबर क्या है, nine eight zero nine five six five seven five eight. Okay, और अगर ये नंबर ना लगे तो आप लोग जो है eight zero five zero four one zero five six five, आप लोग इस नंबर पर भी कॉल कर सकते हो। ठीक है, आपको यहाँ पर एडमिशन से रिलेटेड हर एक जानकारी दे दी जाएगी। साथ ही साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं एक लिंक दूंगा, आप लोग वहाँ से भी जा करके डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। और जब आप लोग अप्लाई करोगे तो कॉलेज से जो है डायरेक्टली आपको कॉल बैक आ जाएगा। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा स्टूडेंट कि आप लोग जाओ और यहाँ पर एडमिशन ज़रूर लो। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं ना जो कहते हैं कि बी फार्म लेटरल एंट्री भी करना है उनको, उन्होंने डिप्लोमा इन फार्मेसी कर लिया है लेकिन उनको बी फार्म लेटरल एंट्री करना है। तो बी फार्म लेटरल एंट्री की भी सेम ही फीस है sixty thousand per year. Okay, यानी कि साठ हज़ार रुपये पर ईयर फीस है बी फार्म लेटरल एंट्री की भी। तो diploma in pharmacy, bachelor of pharmacy और bachelor of pharmacy lateral entry, ये तीनों के तीनों कोर्सेज जो है अवेलेबल हैं। तो आप लोग जो है यहाँ पर एडमिशन ले सकते हो। आपको एक चीज़ और इंश्योर करना चाहिए, देखो अब ना एडमिशन हर जगह क्लोज हो रहा है, तो आपको जो है एक अच्छा अपॉर्चुनिटी मिल रहा है Vidya Siri college of pharmacy में एडमिशन लेने के लिए। तो आप लोग यहाँ पर ज़रूर एडमिशन लेना, क्योंकि देखो अगर आप लोग एडमिशन नहीं लोगे तो आपके एक साल बर्बाद हो जाएंगे। ठीक है, अब हॉस्टल फैसिलिटी के बारे में बात कर लेते हैं। देखो हॉस्टल फैसिलिटी के बारे में सारे की सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसी नंबर पर मिल जाएगी। तो जाओ और डायरेक्ट जा करके कॉल करो, अप्लाई करो और एडमिशन ज़रूर लेना आप। अगर आपको कहीं एडमिशन नहीं मिल पा रहा है तो आप लोग Bengaluru में जा करके एक अच्छे सिटी में अपने एजुकेशन लेकर के एक अपने एक अच्छे करियर की स्टार्टिंग कर सकते हो। तो स्टूडेंट वीडियो में यही था, जाओ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक करो और जा करके अप्लाई ज़रूर करो।